तो गाइस कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। बात करेंगे हाल फिलहाल रिलीज़ हुई पंजाबी लैंग्वेज फिल्म। जी हाँ, आपस में कंपैरिजन करेंगे रिलीज़ हुई फिल्म हौसला रख और YesiamStudent के box office collection को लेकर। जैसा कि एक फिल्म ने आज एक दिन कंप्लीट किया है और दूसरा दिन चल रहा है, तो दूसरी फिल्म ने आठ दिन कंप्लीट करके नौवें दिन चल रहा है। जानेंगे गाइज दोनों फिल्मों के बारे में और कौन सी फिल्म अपने पहले दिन बेस्ट कलेक्शन कर रही थी वो भी बात करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आप हो इनमें से किसी भी फिल्म के फ़ैन तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा पूरी अपडेट जानने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं गाइज हौसला रख को लेकर, जो कि काफ़ी एंटरटेनिंग फिल्म है और ऑडियंस को हद से ज़्यादा पसंद आ रही है। अगर बात करें फिल्म की लीडिंग को लेकर तो लीडिंग कास्ट में नजर आ रही है गाइस शहनाज कौर गिल, शिंदा ग्रेवाल और सोनम बाजवा। वहीं इनके अलावा नजर आ रहे हैं दिलजीत दोसांझ। गाइस इनकी तो बात ही निराली है, सभी को पता है। वहीं अब बात करें फिल्म के डायरेक्शन को लेकर तो आपको बता दूं इस फिल्म को डायरेक्शन दिया है जगदीप सिंह सरोन ने और वहीं इसको प्रोड्यूस किया है खुद फिल्म के लीड एक्टर यानी कि दिलजीत दोसांझ ने। गाइस आपको बता दूँ ये फिल्म ना काफ़ी अच्छा होल्ड बनाए हुए है। भले ही इस फिल्म की कल स्क्रीन कम हो गई थी YesiamStudent रिलीज़ होने के बाद, फिर भी गाइस आपको बता दूं ये फिल्म अपने आठवें दिन YesiamStudent से ज़्यादा कलेक्शन कर रही है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हो। और इस फिल्म का जो बुज़ है हद से ज़्यादा देखा जा रहा है। ख़ासतौर पर इस फिल्म को हर कोई सपोर्ट कर रहा है क्योंकि गाइस इसकी स्टार कास्ट काफ़ी अच्छी है, प्लस इसकी स्टोरी भी गाइस इंटेंशनली बहुत अच्छी है। वही कारण है फिल्म इतना अच्छा कलेक्शन कर रही है और इसने हिस्ट्री क्रिएट की है पंजाब इंडस्ट्री के अंदर कलेक्शन करने के मामले में, और ये बन चुकी है अभी तक की highest opener film of Punjab. जी हाँ, अगर कलेक्शन की बात की जाए तो आपको बता दूँ आठवें दिन भी ये फिल्म कम से कम दो से ढाई करोड़ का कलेक्शन आसानी से कर रही है वर्ल्ड वाइड box office से, जिसमें से गाइस एक करोड़ के आसपास कलेक्शन इसका इंडिया से आ रहा है, बाकी डेढ़ करोड़ ये ओवरसीज़ से कमा रही है। जी हाँ, इसको इंडिया से ज़्यादा ओवरसीज़ में कलेक्शन किया जा रहा है इस फिल्म का। वहीं टोटल कलेक्शन की बात की जाए तो आपको बता दूँ इस फिल्म का अभी तक का टोटल कलेक्शन हो चुका है कम से कम गाइस बत्तीस करोड़ से ज़्यादा, जो कि अपने आप में बहुत भयंकर कलेक्शन है और इससे पहले शायद कभी किसी फिल्म ने किया ना हो, खासतौर पे गाइस इस साल। जी हाँ गाइस, आपके हिसाब से इस फिल्म का क्लोजिंग कलेक्शन क्या रहेगा कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। और वहीं इसका बजट गाइस एस्टिमेट हो सकता है दस से पंद्रह करोड़ रुपए। और इस कलेक्शन को करने के बाद जिस फिल्म को ओवरऑल वर्डिक्ट मिलता है वो है गाइस मेरे हिसाब से तो सुपर डुपर हिट का। जी हाँ, वहीं बात करें अब लिस्ट की दूसरी film YesiamStudent को लेकर, जो कि गाइस कल ही रिलीज़ हुई है और लीडिंग में नज़र आ रहे हैं सिद्धू मूसेवाला, जिनके करियर की ये दूसरी फिल्म है और वो भी इसी मंथ रिलीज़ हुई है यार बैक टू बैक, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अगर बात करें फिल्म की लीडिंग को लेकर तो सिद्धू मूसेवाला के अलावा इस फिल्म में हमें फीमेल लीड में नज़र आ रही है मैंडी ठक्कर, और वहीं इस फिल्म को डायरेक्शन दिया है तरनवीर सिंह जगपाल ने, और जिसका बजट बताया जा रहा है वो है गाइस दस करोड़ रुपये। अगर बात करें फिल्म के कलेक्शन को लेकर तो आपको बता दूँ गाइस इस फिल्म को ओवरऑल 500 स्क्रीन्स प्रोवाइड कराई गई हैं। जी हाँ, शायद इंडिया के अंदर 500 है, इसके अलावा ओवरसीज़ में जो है वो है। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म इंडिया में इतना कलेक्शन नहीं कर पा रही है जितना कि ओवरसीज़ मार्केट से कर रही है। लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक आपको बता दूँ गाइस जिसका फर्स्ट डे का कलेक्शन आ रहा है निकल के, वो है गाइस एस्टिमेट दो करोड़ के आसपास, जो कि गाइस इतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं है लेकिन काफ़ी अच्छा है देखा जाए तो, जो कि गाइस एस्टिमेट कलेक्शन है वो, और मुझे लगता है इससे थोड़ा कम ही कलेक्शन हुआ होगा। और आपको बता दूँ इसमें से भी गाइस कम से कम बताया जा रहा है सत्तर से अस्सी लाख का कलेक्शन ये फिल्म ओवरसीज़ कंट्रीज से कर रही है, क्योंकि गाइस उसको इंडिया से ज़्यादा ना ओवरसीज़ में प्यार किया जा रहा है, पसंद किया जा रहा है। जी हाँ, जो आउटसाइडर्स हैं बोले तो यार जो इंडियंस हैं जो बाहर फॉरेन कंट्रीज़ में रह रहे हैं वो इस फिल्म से ज़्यादा रिलेट कर पा रहे हैं और इसको एंजॉय भी कर रहे हैं। बस यही कारण है कि इस फिल्म को फॉरेन में ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, बोले तो गाइस एन आर आई। जी हाँ, वहीं आपको वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपने Yesiamstudent और Honsla Rakh दोनों ही फिल्में देख ली है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म बेस्ट लगी कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। और मैं आपसे यही कहूँगा कि सिद्धू मूसेवाला को सपोर्ट करना, क्योंकि गाइस हर किसी के बस की बात नहीं होती एक ही महीने के अंदर दो फिल्में बैक टू बैक रिलीज़ करना। जी हाँ, thank you guys for watching, keep supporting, bye bye, take care.